ये देखिए, अगर मैं सिलाई मशीन के टाके को ऐसे देखिए बिल्कुल छोटा कर देता हूँ, ये देखिए टाके को बिल्कुल जीरो पर सेट कर दिया हूँ। और जीरो पर सेट करने के बाद जब मैं मशीन को देखिए यहाँ पे देखिए, जब मैं मशीन को चला रहा हूँ तो मेरी मशीन बिल्कुल भी आवाज़ नहीं कर रही है, बिल्कुल नॉर्मल जैसा आवाज़ करना चाहिए वैसे ही आवाज़ कर रही है। लेकिन वही मैं अपने सिलाई मशीन देखिए इस टाके को, अगर इस टाके को पूरा फुल कर देता हूँ, देखिए पाँच पर कर दिया मैंने, ये देखिए पाँच पर सेट कर दिया। और पाँच पर सेट करने के बाद यानी कि टाके को बड़ा करने के बाद जब मैं मशीन को देखिए यहाँ पे जब मशीन में चला रहा हूँ तो मेरी मशीन काफ़ी तेज़ आवाज़ कर रही है। ये ऐसा क्यों होता है, ये किस कारण से होता है, ये समस्या क्यों आता है हमारी मशीन में, चलिए जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, देखिए चाहे आपके पास किसी भी कंपनी की मशीन हो, चाहे जूकी कंपनी की मशीन हो या फिर जैक कंपनी की मशीन हो या फिर ब्रदर कंपनी की मशीन हो, यानी किसी भी कंपनी की अगर इंडस्ट्रियल सिलाई मशीन है और मशीन में जब आप अपने सिलाई मशीन में टाका छोटा करके अपने मशीन को चलाते हैं और आपकी मशीन बिल्कुल सही चलती है, थोड़ा भी आवाज़ नहीं करती है, अगर उसी वक्त आप अपने मशीन का जो टाका अगर टाका बड़ा कर देते हैं और बड़ा करके अपने मशीन को चलाते हैं तो आपकी सिलाई मशीन काफ़ी तेज़ आवाज़ करती है। तो इसके देखिए टोटल दो कारण होते हैं, कौन कौन से होते हैं देखिए। पहला कारण दोस्तों हमारी सिलाई मशीन का ये दंदराल होता है, और दूसरा कारण हमारी सिलाई मशीन के बैक साइड में देखिए जो ये झूला है ना, इस झूले के बगल में देखिए जो ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट होता है। जैसे कि मान लीजिए आप सिलाई मशीन चला रहे हैं, देखिए मैं मशीन चला रहा हूँ तो देखिए हमारा झूला घूम रहा है ना, ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, झूले पे इसके सेट पे ध्यान दीजिए, ये देखिए घूम रहा है ना, देख रहे हैं ना। अगर मान लीजिए अगर आपका झूला घूम रहा है और इसके साथ साथ जो ये वाला पार्ट है, अगर ये वाला पार्ट भी ऊपर नीचे हो रहा है, ये देखिए जैसे मैं चला रहा हूँ ना मशीन को अपने, हमारा झूला घूम रहा है ना, लेकिन जो ये वाला पार्ट है ये बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है, अपनी जगह पे फिक्स है। तो अगर मान लीजिए अगर आपका झूला घूम रहा है और इसके साथ ये भी ऊपर नीचे हो रहा है तो इस कारण से भी हमारी सिलाई मशीन आवाज़ करने लगती है। जो ये वाला पार्ट है ना, इस वाले पार्ट में हमारे यहाँ पे स्प्रिंग लगा होता है, दो स्प्रिंग लगे होते हैं। अगर ये स्प्रिंग निकल जाते हैं तो इसके कारण से ये वाला पार्ट जो है लूज हो जाता है और लूज होने के कारण से ऊपर नीचे हिलने लगता है। या फिर और भी कारण हो सकते हैं, जैसे कि देखिए यहाँ से लूज हो जाता है, ढीला हो जाता है, या फिर यहाँ जहाँ देखिए यहाँ पे ये अटैच रहता है, अगर यहाँ से भी हिल जाता है इसका नट जो है और नट लूज हो जाता है तो इस कारण से भी हमारा ये पार्ट ऊपर नीचे हिलने लगता है। जब मशीन चलाते हैं तो ऊपर नीचे होने लगता है, जिसके कारण से हमारी मशीन आवाज़ करने लगती है। देखिए आप कैसे पता करेंगे, कैसे जानेंगे कि आपकी सिलाई मशीन इस दंदराल के कारण आवाज़ कर रही है या फिर जो मैंने अभी आपको पार्ट दिखाया है झूले वाला, उसके बगल वाला, उसके कारण से कर रही है। किस कारण से हमारी सिलाई मशीन टाका बड़ा करने पे आवाज़ कर रही है। देखिए चेक करने के लिए आपको सबसे पहले अपनी इस पटरी को देखिए, जो नीडल प्लेट है ना, इस नीडल प्लेट को खोल के निकाल लेना है। देखिए हमने यहाँ से अपना जो नीडल प्लेट है खोल के निकाल लिया है। अब नीडल प्लेट खोल के निकालने के बाद आपको क्या करना है, अपने सिलाई मशीन के टाके को छोटा कर लेना है। देखिए यहाँ से जीरो पे कर लेना है और जीरो पे सेट करने के बाद आपको अपने मशीन को देखिए यहाँ पे चलाना है।
और मशीन चला के देखना है कि आपकी मशीन आवाज़ कैसी कर रही है, नॉर्मल कर रही है, ज़्यादा कर रही है, ठीक है। चेक करने के बाद फिर आपको अपने सिलाई मशीन के टाके को देखिए यहाँ से टाके को बड़ा कर लेना, पूरा फुल कर लेना है पाँच पे। देखिए पाँच पे मैंने सेट कर लिया और पाँच पे सेट करने के बाद फिर आपको अपने सिलाई मशीन को देखिए ऐसे चला के चेक करना है और देखना है कि अब आपकी सिलाई मशीन नॉर्मल आवाज़ कर रही है या ज़्यादा कर रही है। अगर मान लीजिए आप इस प्लेट को, नीडल प्लेट को खोल के यहाँ से निकाल के अपनी मशीन को चला रहे हैं और आपकी सिलाई मशीन बिल्कुल नॉर्मल आवाज़ कर रही है, ज़्यादा ज़्यादा आवाज़ नहीं कर रही है, तो समझ जाइए कि आपकी सिलाई मशीन के इस दंदराल में प्रॉब्लम है। इस दंदराल के सेटिंग के कारण से ही आपकी मशीन टाका बड़ा करने पे आवाज़ कर रही है। और दोस्तों मान लीजिए आपने इस नीडल प्लेट को खोल के निकाल लिया है और निकालने के बाद आपने अपने सिलाई मशीन के टाके को ऐसे बिल्कुल नॉर्मल कर लिया, छोटा कर लिया और छोटा करने के बाद आप अपने मशीन को देखिए जब मशीन चला रहे हैं और नॉर्मल आवाज़ कर रही है और फिर जब आप अपने सिलाई मशीन के टाके को देखिए यहाँ से पूरा फुल कर देते हैं, बड़ा कर देते हैं और बड़ा करने के बाद इस नीडल प्लेट को खोल के निकालने के बाद आप मशीन चला रहे हैं और आपकी मशीन आवाज़ कर रही है काफ़ी तेज़, नॉर्मल से ज़्यादा आवाज़ कर रही है, तो समझ जाइए कि आपका जो दंदराल है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने जो आपको अभी दिखाया ना, देखिए ये झूला वाला जो पार्ट दिखाया, जो इसके बगल वाला, झूले के बगल वाला, इससे प्रॉब्लम है, तब जाके आपकी मशीन में समस्या आ रही है। लेकिन अगर मान लीजिए आप इस नीडल प्लेट को यहाँ से खोल के निकाल लेते हैं और निकालने के बाद अपने सिलाई मशीन के जो ये टाका वाला है ना, और इसको छोटा करके चलाते हैं या फिर बड़ा करके चलाते हैं, दोनों कंडीशन में अगर आपकी मशीन बिल्कुल नॉर्मल आवाज़ कर रही है, नॉर्मल आवाज़ कर रही है, ज़्यादा आवाज़ नहीं कर रही है, तो समझ जाइए कि इस दंदराल के कारण ये समस्या आ रहा है। क्योंकि हमारा जो दंदराल है, ये दंदराल हमारा टाका बड़ा करने पे यहाँ पटरी में नीडल प्लेट में टच होता है, जिसके कारण से आवाज़ आती है। वो मैं आपको दिखा रहा हूँ प्रैक्टिकल कैसे कैसे क्या होता है, ध्यान से देखिए। ये देखिए जो हमारी सिलाई मशीन का ये दंदराल है ना, ये हमारा दंदराल हमारी सिलाई मशीन के टाके को छोटा बड़ा करने वाला इस रेगुलेटर से कनेक्ट रहता है। देखिए जब हम इस रेगुलेटर से अपने टाके को छोटा करते हैं, जितना छोटा करेंगे उतना ही हमारा जो मशीन के दंदराल है ना, उतने ही कम जगह में ऐसे घूमेगा। अगर मान लीजिए आप अपने टाके को पूरा फुल कर देते हैं, ऐसे पाँच नंबर में पूरा बड़ा कर देते हैं, तो बड़ा करने पे क्या होगा, जो ये मशीन का दंदराल है ना, ये दंदराल उतने ही ज़्यादा जगह में ऐसे घूमेगा। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ प्रैक्टिकल, ध्यान दीजिए इस दंदराल पे। देखिए सबसे पहले मैं अपने देखिए इस टाके को छोटा कर देता हूँ, पूरा जीरो पर कर देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए हमने पूरा जीरो पे सेट कर दिया है ना। ये देखिए अब मैं अपने मशीन को चला रहा हूँ, देखिए दंदराल पे ध्यान दीजिए, देखिए दांत को, ये देख रहे हैं दांत कहीं टच हो रहा है। एक मिनट जरा पैर को भी खोल लेता हूँ ताकि आपको उधर का भी दिखाई दे। निकल, अब देखिए आपको बैक साइड भी दिखाई दे रहा है और इधर भी दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है दो तरफ ना। अब देखिए ध्यान से, अब मैं मशीन को घुमा रहा हूँ, हमारा जो टाका है बिल्कुल जीरो पे सेट है, कम पे है। देख लीजिए हमारा दंदराल कहीं टच हो रहा है साइड में, नहीं हो रहा है ना। देखिए कितने कम जगह में चारों तरफ घूम रहा है, देख रहे हैं ना। अब मैं यहाँ पे अपने जो टाका है इसको पूरा फुल कर देता हूँ, पाँच नंबर पे सेट कर देता हूँ। ये देखिए ये पाँच नंबर पे पूरा सेट हो गया है, ठीक है, देख रहे हैं ना, पूरा पाँच नंबर पे सबसे बड़ा टाका सेट हो गया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे देखिए ध्यान से, दंदराल पे ध्यान से देखिए। अब देखिए मशीन को मैं घुमा रहा हूँ, टाका हमारा सबसे फुल है, पाँच नंबर पे है। ये देखिए, ये देख रहे हैं यहाँ पे देख रहे हैं ना, हमारा दंदराल यहाँ प्लेट में टच हो रहा है। टाका बड़ा करने पे जो हमारा दंदराल है यहाँ प्लेट में टच हो रहा है। देखिए ये देख रहे हैं ना, ये देखिए, देख रहे हैं ना, यहाँ पे हमारा जो दंदराल है यहाँ पे देखिए प्लेट में, निडल प्लेट में यहाँ पे टच हो रहा है, जिसके कारण से हमारी मशीन आवाज़ कर रही है। आपको मैं एक बात बता दूं, देखिए ध्यान से सुनिए, देखिए जरूरी नहीं है कि आपके सिलाई मशीन में जो ये दंदराल है, ये दंदराल इस नीडल प्लेट के इस साइड में ही टच हो। हो सकता है कि आपके मशीन में जो ये दंदराल है ये इधर टच ना होके ये देखिए इधर बैक साइड में टच हो रहा हो, या फिर देखिए जो नीडल की सुई वाली होल है ना, इसके पास जो लंबा सा ये होल है जिसमें हमारा ये देखिए दांत लगा हुआ है सेंटर वाली, ये इस साइड में टच हो रहा हो, कहीं भी टच हो सकता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, कुछ सीखने को मिला तो कमेंट करके हमें बताइए, और इस वीडियो को अपने उन दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिए जो सिलाई करते हैं, सिलाई सीखते हैं या फिर सिलाई मशीन रिपेयर करते हैं, ताकि उनको भी इस वीडियो से कुछ सीखने को मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, अपना ख्याल रखिए और जाइए हमारे चैनल पे और भी काफ़ी सारी वीडियो पड़ी हुई हैं जिसे देख के आप बहुत कुछ सीख सकते हैं, जान सकते हैं।